हेई गाईज मैं हूँ सुश्मिता आपकी क्रिप्टो गाईड और आज मैं बात करने वाली हूँ होडल के बारे में होडल एक स्पेलिंग मिस्टेक है होल्ड का यानि पकरना 2013 में एक लंबे बुल रन के बाद बिटकोईन के प्राइसेज गिरी थी December 18, 2013 में एक बिटकोईन थ्रेट टॉक के दौरान GameCube नाम के यूजर ने गलती से होल्ड को होडल टाइप कर दिया था I am simply होडलिंग उसका मतलब था होल्डिंग यानि वो अपने बिटकोईन को नहीं बेचने वाला तब से होडल को एक मार्केट कॉल जैसा इस्तमाल किया जाता है ताकि लोग अपने कोईन को बिना बेचे पकड़े रखें Cryptocurrency Investors जोकी तेजी और मन्दी दोनों में ही अपना Cryptocurrency नहीं बेचते ये ज्यादातर एक मन्दी बजार के लिए इस्तमाल किया जाता है ये उन ट्रेडरस के लिए है जो मार्केट में अपने Assets नहीं बेचते bearish trend के दिवारान भी इसलिए वो अपने coins को जमा करके रखते हैं HODL का बाद में मतलब holding on for dear life बोला गया ताकि low और volatile market में तुरन कुछ ना बेचें आगे जाके HODL और build शब्द मिलाकर Biddle भी बनाया गया जो crypto network तयार करने का एलान है तो ये था HODL और ऐसे और technical terms के बारे में जानने के लिए नीचे comments में जरूर लिखें और हमारी चैनल को subscribe करना ना भूरें तब तक के लिए बबाई